Hello investographers, welcome to Investographer YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले वीक में निफ्टी में किस तरह की मूवमेंट्स आ सकती है। साथ ही साथ हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि ऐसी क्या चीज़ें हैं जिसकी वजह से इंडियन मार्केट्स पर प्रेशर बिल्डअप होते हुए आपको दिखाई दे सकता है। तो इन सारी चीज़ों को समझने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट सेक्शन में लिखिए वी आर दी Investographer. अब अगर हम यहाँ पे निफ्टी को देखें तो निफ्टी में हमें कोरोना के बाद एक अच्छी खासी डेढ़ साल की रैली देखने को मिली और उसके बाद अक्टूबर में जब निफ्टी ने अपना टॉप बनाया था वहां से निफ्टी अब जो है थोड़ा सा कंसोलिडेशन में या कह सकते हैं कि स्लाइटली डाउन ट्रेंड में हमें जाता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे ऊपर की एक ट्रेंड लाइन है जिसका बार-बार निफ्टी रेजिस्टेंस ले रहा था, पर पिछला जो एक अपवर्ड मूव आया था यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन को तोड़ने का काम जो है या फेक ब्रेकआउट देने का काम जो है निफ्टी ने किया और उसके बाद थोड़ा सा नीचे रिट्रेस करके निफ्टी यहाँ पे कंसोलिडेट करता हुआ दिखाई दे रहा है। अब इसके आगे क्या हो सकता है? इसके आगे दो सिनारियो डेवलप होते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। अगर निफ्टी में इसके आगे आपको फ्रेश वीकनेस आनी है तो ऐसे में निफ्टी को 17,150 का जो लेवल है वो तोड़कर नीचे जाना पड़ेगा। उसी के बाद हम कह सकते हैं कि निफ्टी जो है अपना ये जो स्लाइटली डाउन पैटर्न है वो कंटिन्यू कर सकता है और इस हालात में निफ्टी जो है आपको वापस से एक बार इस ट्रेंड लाइन पर नीचे सपोर्ट लेते हुए आता हुआ दिखाई दे सकता है। पर अगर ऐसा नहीं होता है और निफ्टी अपवर्ड मूव देता है तो इस हालात में निफ्टी को 18,000 का जो लेवल है, मतलब जो रिसेंट हाई बनाया था उस हाई को तोड़कर ऊपर निकलना पड़ेगा और उस हाई को ऊपर तोड़ने के बाद यहाँ पे कंसोलिडेट करते हुए थोड़ा सा टाइम बिताना पड़ेगा। वहां से आप फिर मान सकते हैं कि एक नई रैली की शुरुआत जो है हो सकती है। ऐसे में हम यहाँ पे ये भी मान सकते हैं कि ये जो लगभग एक साल के करीब करीब कंसोलिडेशन रहा है निफ्टी में, ये कंसोलिडेशन एंड हो रहा है और यहाँ से फिर जो है एक नई रैली की आपको निफ्टी में शुरुआत देखने को मिल सकती है। तो ये दोनों भी लेवल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर 17,150 के लेवल को निफ्टी तोड़ देता है तो ऐसे में आपको जो है निफ्टी नीचे रिट्रेस होता हुआ दिखाई दे सकता है और अगर 18,000 के लेवल को तोड़ देता है तो ऐसे में एक नई रैली की शुरुआत आपको निफ्टी में होती हुई दिखाई दे सकती है। अगर हम शॉर्ट टर्म में देखें तो शॉर्ट टर्म में निफ्टी में हमें क्या होते हुए दिखाई दे रहा है। अगर हम 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर निफ्टी को जाकर देखें तो यहां पर जो है निफ्टी पिछले कुछ दिनों से इसी रेंज में कंसोलिडेट करता हुआ दिखाई दिया है। इससे पहले निफ्टी ने काफ़ी अच्छा higher high higher low pattern बनाकर रैली दी थी और उसके बाद जो है यहाँ पर अब कंसोलिडेशन जोन बन रहा हुआ है। तो ऐसे में निफ्टी में जो ट्रेडर्स भी है वो भी अपना डिसीजन पूरी तरह से नहीं ले पा रहे हैं कि निफ्टी को किस तरफ लेकर जाना है, क्या निफ्टी ऊपर की साइड ब्रेकआउट देगा या नीचे की साइड ब्रेकडाउन देगा। तो ऐसे में यहाँ पे क्लियर दिखाई दे रहा है कि वेट एंड वॉच वाली सिचुएशन जो है निफ्टी में करंटली डेवलप होती हुई हमें दिखाई दे रही है। वही अगर हम देखें बैंक निफ्टी को, तो निफ्टी को अगर ऊपर की साइड में ब्रेकआउट देना है तो ऐसे में बैंक निफ्टी को भी जो है अपने को परफॉर्म करते हुए देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर बैंक निफ्टी यहाँ पे परफॉर्म नहीं कर सकता तो फिर वैसे में निफ्टी का जो है परफॉर्म करना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। हम हर बार देखा है कि जब भी निफ्टी को परफॉर्म करना होता है तो ऐसे इसमें बैंक निफ्टी जो है पहले परफॉर्म करने लग जाता है। इसके पीछे का सिंपल रीजन भी है कि निफ्टी में 35 से लेकर 45% तक जो वेटेज है वो बैंक निफ्टी अपने पास रखता है। तो ऐसे में अगर निफ्टी को परफॉर्म करना है तो ऑब्वियस है कि वहां पे बैंक निफ्टी को भी परफॉर्म करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। अगर बैंक निफ्टी के हम लेवल्स देखें तो ब्रॉडर लेवल्स में हमें बैंक निफ्टी 39,830 के लेवल्स को तोड़ते हुए आपको दिखाई दे, दिखाई देगा। उसके बाद ही जो है नए रैली की शुरुआत जो है आपको बैंक निफ्टी में भी शुरू होते हुए दिखाई दे सकती है। पर अगर यहाँ से रिट्रेसमेंट आता है, क्योंकि इससे पहले भी इसी जोन से काफ़ी बार रिट्रेसमेंट आया, तो अगर यहाँ से रिट्रेसमेंट आता है और बैंक निफ्टी 37,950 के नीचे चला जाता है तो ऐसे में जो है फ्रेश गिरावट बैंक निफ्टी में भी आपको देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे भी सिचुएशन थोड़ी सी फंसी हुई है। यहाँ पे भी बैंक निफ्टी थोड़ा सा अपने आप को डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि किस तरफ उसको जाना है, इसलिए वो थोड़ा सा ऊपर के लेवल पर हमें कंसोलिडेट करते हुए दिखाई दे रहा है। अगर हम यूएसडी आईएनआर को देखें तो यूएसडी आईएनआर में करंटली एक फॉल हमें देखने को मिला था और उसके बाद जो है काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पर अपवर्ड मूव जो है कंटिन्यू होता हुआ हमें दिखा और इसके बाद लगभग 80 का जो लेवल था, जो कोई प्रीवियस हाई था, उसी का रेजिस्टेंस जो है यूएसडी आईएनआर करंटली लेता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। अगर यूएसडी आईएनआर इसके ऊपर निकल जाता है तो ऐसे में जो है काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि हम 82 83 के लेवल्स को वापस से एक बार, वापस से एक बार तो नहीं, हिस्ट्री में पहली बार टेस्ट करते हुए आपको दिखाई दे। और अगर यूएसडी आईएनआर आपको यहाँ पे 50 डे मूविंग एवरेज को तोड़कर नीचे जाता हुआ दिखाई देता है तो वैसे में फिर 200 डे मूविंग एवरेज तक, मतलब 77 की लेवल तक जो है यूएसडी आईएनआर इंडेक्स, इंडेक्स तो नहीं है, यूएसडी आईएनआर जो है आपको नीचे आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो 50 डे मूविंग एवरेज एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहा है। इससे पहले भी अगर हम देखें तो इस जोन में काफ़ी बढ़िया से 50 डे मूविंग एवरेज का सपोर्ट लिया था, इससे पहले यहाँ पे भी इसने सपोर्ट लिया था और टाइम टू टाइम जो है ये 50 डे मूविंग एवरेज का सपोर्ट लेता रहता है। तो ज़रूरी है कि अगर इसको नीचे आना है तो 50 डे मूविंग एवरेज को तोड़े, और अगर ये ऊपर की साइड 80 का ब्रेकआउट दे देता है तो ऐसे में 80 टू 83 के लेवल जो है आपको इस पे आते हुए दिखाई दे सकते हैं। अब मैं आपको एक चीज़ के बारे में बताने वाला हूं जो कि आपके ट्रेडिंग जर्नी में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर सकती है। उसका नाम है big bull club. Big bull club हमारा एक ग्रुप है जहां पे हम ट्रेडर्स को swing trade ideas, positional trade ideas और इन्वेस्टर्स को long term investment ideas share करते हैं। साथ ही साथ एक घंटे का एक स्पेशल सेशन हर रोज होता है वहां पे, जहां पे हम आपसे वन टू वन बात करते हैं, जिसमें हम आपकी क्वेरीज जो है सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। हमारा यहाँ पे हमेशा मानना रहा है कि रिटेल ट्रेडर्स को हैंड होल्डिंग देना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। जो भी नए मार्केट में आते हैं उनको हैंड होल्डिंग देकर मार्केट की सिचुएशंस को समझाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है और वही काम हम Big Bulls Club में करना चाहते हैं और कर रहे हैं। तो अगर आप भी इस बिग बुल क्लब को ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में लिंक पिन की गई है, उस लिंक पर जाइए और आप बिग बुल क्लब को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ज़रूर अगर आपने अभी तक बिग बुल क्लब को ज्वाइन नहीं किया है तो जाइए और बिग बुल क्लब को ज्वाइन कीजिए।
अब आ जाते हैं यूएस मार्केट की तरफ, ग्लोबल मार्केट की तरफ। तो यूएस मार्केट की तरफ अगर हम देखें तो यूएस मार्केट जो है पिछले एक हफ्ते से हमें काफ़ी तेज़ी से नीचे जाता हुआ दिखाई दिया है। लास्ट ट्रेडिंग देखिए अगर हम बात करें तो एक बाउंस बैक यहाँ पे देने की कोशिश की थी, पर ऊपर की लेवल से वापस से एक बार जो है यूएस मार्केट में सेलिंग आते हुए हमें दिखाई दी, जो कि थोड़ी सी चिंता बढ़ाने वाली बात है। अगर ये कंटिन्यू होती है सेलिंग इसी तरह से तो वापस से एक बार डाउ जोन्स जो है 29,880 के जोन में वापस आता हुआ आपको दिखाई दे सकता है और इस हालात में इंडियन मार्केट्स पे भी आपको फिर इसका प्रेशर बनते हुए दिखाई दे सकता है, क्योंकि आप भी जानते हैं और हर कोई जानता है इस बात को कि यूएस मार्केट जो है वो सारी दुनिया की मार्केट्स की मदर है, वो सारे दुनिया के मार्केट्स की माँ है। तो अगर माँ की तबीयत खराब हो जाती है तो अपने आप बच्चों की भी तबीयत खराब होने लगेगी। तो ऐसे में यूएस मार्केट को जो है यहाँ पर हमें मॉनिटर करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होगा आने वाले वीक में। अगर यूएस मार्केट ऐसे ही नीचे जाते हुए आपको दिखाई देते हैं तो ऐसे में आपको पोजीशंस भी जो है, जो आप स्विंग ट्रेड की पोजीशंस वगैरह बना रहे होंगे वो थोड़ा सा कॉशियस होकर बनानी है। अगर हम बात करें नैस्डैक की, तो नैस्डैक के बारे में अगर हम देखें तो यहाँ पे भी हमें एक डाउनफॉल कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे रहा है। यूएस मार्केट में जो ट्रेंड लाइन बनते आ रही थी ऊपर की, उसको काफ़ी अच्छे से फॉलो किया है। अगर आप डाउ जोन्स को भी देखो और अगर आप नैस्डैक को भी देखो तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे से जो ऊपर की ट्रेंड लाइन है उसको फॉलो करने का काम जो है यूएस मार्केट ने किया है। और यहाँ पर भी अगर ये कंटिन्यू नीचे आना शुरू होता है तो पहला जो सपोर्ट है इसका 11,500 के पास आपको इसको देखने को मिलेगा और उसके बाद 11,000 का इसको एक सपोर्ट जो है इसमें आपको नैस्डैक में देखने को मिलेगा। एस एन पी 500 जो कि ब्रॉडर इंडेक्स है, 500 कंपनीज का बनकर इंडेक्स बनता है, तो अगर हम इसको स्टडी करें तो इसमें भी जो है एक प्रॉपर ट्रेंड लाइन को फॉलो करने वाला चार्ट पैटर्न यहाँ पे डेवलप होता हुआ दिखा है। और ये जब भी ट्रेंड लाइन को फॉलो करता है और वहां से रिट्रेस होता है तो हर बार जो है लोअर हाई बनाते हुए दिखाई देता है। तो ऐसे में अगर यहां से ये फॉल कंटिन्यू होता है तो आपको वापस से एक बार जो है डाउ जोन्स इंडेक्स लगभग, सॉरी डाउ जोन्स इंडेक्स नहीं, एस एन पी 500 इंडेक्स लगभग 3550 के जोन में आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो यहाँ पर यूएस मार्केट में जो है काफ़ी तेज़ी से फॉल हो रहा है, इसकी वजह से आने वाले दिनों में इंडियन मार्केट्स में भी आपको थोड़ा सा प्रेशर बिल्डअप होते हुए दिखाई दे सकता है। अब वापस से आ जाते हैं इंडियन मार्केट के ऊपर कि क्या हमें स्विंग ट्रेड लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए। देखिए मार्केट यहाँ पे अगर कंसोलिडेट करता है तो ऐसे काफ़ी सारे स्टॉक्स हैं जो कि ब्रेकआउट दे रहे हैं, उनमें आपको छोटे मोटे प्रॉफिट मतलब पाँच परसेंट से लेकर दस परसेंट के प्रॉफिट बन सकते हैं। स्पेशली जिस तरह से स्मॉल कैप इंडेक्स और मिड कैप इंडेक्स के चार्ट पैटर्न बन रहे हैं, उनके स्टॉक्स को जो है आपको मॉनिटर करना चाहिए, उनके स्टॉक्स को जो है आपको देखना चाहिए, क्योंकि वहां पे आपको जो है स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटीज काफी अच्छे अच्छे तरीके से मिल सकती है। तो अगर आप स्विंग ट्रेड करना चाहते हैं आने वाले वीक में तो बिल्कुल स्मॉल कैप इंडेक्स पर और मिड कैप इंडेक्स पर जो है थोड़ी सी नज़र रखिए, उनके जो स्टॉक्स है उनको थोड़ा सा मॉनिटर रखिए, अपने वॉच लिस्ट में रखिए, ताकि आप जो, आपको जो है अच्छी अपॉर्चुनिटी स्विंग ट्रेड के लिए मिले। और जो लोग रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, मैं उनसे कहना चाहूँगा कि निफ्टी को एक बार क्लियर करने दीजिए कि उसे किस तरफ जाना है, उसी के बाद ट्रेड लीजिए। तो अगर आप रिस्की ट्रेडर हैं तो स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक्स की तरफ आप देख सकते हैं, और अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो आपके पास सिंपल तरीका है कि शांति से बैठ जाइए, मार्केट को समझने की कोशिश कीजिए और मार्केट को टाइम दीजिए, उसको तय करने दीजिए कि उसको किस तरफ जाना है, उसके बाद उसके पीछे पीछे चलने का काम कीजिए। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, क्या इस तरह के वीडियो हमें हर वीक लाने चाहिए, और अगर इसका जवाब हाँ है तो we are the Investographer comment section में लिखना ना भूलिएगा। वीडियो में क्या हमें और ऐड करना चाहिए इसके बारे में भी हमें बताना ना भूलिएगा। अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए। मैं सृजन आप सबसे विदा लेता हूं, फिर से मिलूंगा ऐसे ही अगले वीडियो में और लाइव सेशन में। तब तक के लिए बाय बाय।